गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम भाषा माधुरी पुस्तक का Page 43 करेंगे। अभ्यास। एक शब्द में उत्तर लिखिए। बच्चों, आपने अपनी कॉपी में एक शब्द में उत्तर लिखना है। पहला प्रश्न है, बच्चे कहाँ पहुंचकर खुश थे? बच्चे कहाँ पहुंचकर खुश थे? चिड़ियाघर। ऊद बिलाव क्या खा रहे थे? मछलियाँ। जिराफ की गर्दन कैसी थी? लंबी। सोते हुए शेर पर पत्थर किसने फेंका? राजीव ने। मस्त कलंदर बंदर का क्या नाम था? गिब्बन बंदर। सही वाक्यों पर सही और गलत वाक्यों पर गलत का निशान लगाइए। चिड़ियाघर में बच्चों ने सबसे पहले ऊद बिलाव देखे। हाँ, तो ये ठीक है, हम यहाँ पर ठीक का निशान लगाएँगे। तालाब में दो बतखें तैर रही थी। नहीं, तालाब में तो बहुत सारी बतखें तैर रही थी, तो ये गलत है, इसलिए हम यहाँ पर गलत का निशान लगाएँगे। गिब्बन पूंछ वाला बंदर था। नहीं, गिब्बन तो बिना पूंछ वाला बंदर था, इसलिए ये भी गलत है। सभी जानवर अपने अपने बाड़ों में घूम रहे थे। हाँ, ये ठीक है। बच्चे वापस जाने से पहले गिब्बन बंदर के पास गए। हाँ, ये ठीक है।
अ, उ, त और प से दो दो शब्द बनाइए। अ, अदरक, अनार। ऊ, ऊद बिलाव, ऊन। त से तलवार, तबला। प से पतंग, पलंग। दिए गए शब्दों से वाक्य बनाइए। रंग। मेरे पास लाल रंग का थैला है। डुबकी। बत्तख पानी में डुबकी लगाती है। शोर। हमें कक्षा में शोर नहीं मचाना चाहिए। मस्त। मैं पढ़ने में मस्त हूँ। मांग। हमें किसी से कुछ नहीं मांगना चाहिए। पाठ में शेर को राजीव ने पत्थर मारा और वह राजीव पर झपटा, पर उस समय राजीव बस बच ही गया। क्या होता यदि राजीव अपने आप को बचा नहीं पाता? बातचीत कीजिए। क्या आपने कभी किसी जानवर को तंग होने से बचाया है? यदि हाँ तो कक्षा में बताइए आपने वह कैसे किया? बच्चों, ये दोनों प्रश्न मैं आपसे कक्षा में पूछूँगी। बच्चों, आपने ये अभ्यास अपनी पुस्तक में करना है। Thank you.